Hello everyone, welcome back to my YouTube channel study guide Wala में। तो आज लेकर आए हैं bsc 3rdyear वालों का जो एग्जाम हुआ था zoology का, उसके जो ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन थे उनकी answer key इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। क्वेश्चन पेपर हुआ था आपका एंडोक्राइन एंड applied zoology का फर्स्ट क्वेश्चन पेपर था आपका, उसमें जो ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन पूछे गए थे, है ना, तो उसकी answer key आज हम इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं। और, और आपके जितने भी क्वेश्चन आपको पूछे गए थे आपके फर्स्ट पेपर में, वो आज इस वीडियो में हम पूरा बताने वाले हैं उनके आंसर। तो देखिए, फर्स्ट जो क्वेश्चन आपके पास पूछा गया था कि this is not an endocrine gland, तो निम्न में कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है। तो देखिए, जो अंतःस्रावी ग्रंथि इसमें नहीं है, मैं आपको ऑप्शन नहीं बताऊंगा, मैं आपको डायरेक्ट आपके आंसर बता दे रहा हूँ, ठीक है। उसमें काफ़ी लंबा वीडियो, अ, हो जाएगा। तो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, लेक्राइमल जो ग्लैंड है ये आपके एंडोक्राइन में नहीं आता है, ठीक है ना। उसके बाद देखिए सेकंड जो क्वेश्चन था आपका, the main hormone secreted by the thyroid gland, तो जो थायराइड ग्रंथि द्वारा जो मुख्य जो हार्मोन्स हैं वो कौन-कौन से स्रावित होते हैं, है ना। तो इसमें देखिए आपको कौन-कौन से देखने थे, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। इसमें जो आपका ए एंड बी यानी कि आपका टी फोर और टी थ्री जो हार्मोन्स हैं वो थायराइड ग्रंथि के द्वारा ही स्रावित किए जाते हैं। चलो नेक्स्ट देखिए, rohu, catla and hilsa are varieties of, जो रोहू और कटला हैं वो किसकी किस्में हैं। तो इसमें जो राइट आंसर होगा आपका वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी फिश, यानी कि जो बस से होती हैं ये उनकी वैरायटीज़ हैं, ये सारे नाम, अ, मछलियों के हैं आपकी, रोहू, कटला, हिल्सा, ठीक है ना। तो ये सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फोर्थ क्वेश्चन है आपके पास, how many days are required for the dry to grow up fingerling size. जो एक शिशु मछली होती है उसके फिंगरिंग्स को, अ, की वृद्धि को बढ़ाने के लिए कितना समय लगाया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा, राइट आंसर आप ऑप्शन नंबर बी thirty two sixty days. Okay, चलो नेक्स्ट आप देखते हैं। तो देखिए जो नेक्स्ट जो फाइव क्वेश्चन है आपके पास, corpus luteum is the source of secretion of, तो जो कॉर्पस ल्यूटियम से कौन सा हार्मोन सीक्रेज होता है यानी स्रावित होता है, तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका option number D, option number D आपका इसमें राइट हो जाएगा, प्रोजेस्ट्रॉन। जो प्रोजेस्ट्रॉन क्या हार्मोन्स होता है वो कॉर्पस ल्यूटियम द्वारा स्रावित किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद देखिए जो सिक्स क्वेश्चन है आपके पास, these cell of the testes secre-, secrete testosterone, तो जो वृषण की कौन सी कोशिकाएं हैं जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स को स्रावित करती हैं। तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर आपका, ऑप्शन नंबर आपका सी, लीडिंग कोशिकाएं। तो लीडिंग कोशिकाएं आपकी क्या करती हैं, टेस्टोस्टेरोन स्रावित करती है। तो लीडिंग कोशिकाएं कहाँ पाई जाती है, आपके टेस्टीज में पाई जाती है, ठीक है। सेवन क्वेश्चन है आपके पास, in duct breeding technique is use in, तो जो इंडक्टेड ब्रीडिंग टेक्निक्स होती है उसका उपयोग कहाँ किया जाता है, है ना। तो जो मत्स्य पालन की जो अलग अलग ब्रांचेज हैं उसमें से कौन सी ब्रांचेज में ये इंडक्ट ब्रीडिंग का उपयोग किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी, कैप्चर फिशरी में, है ना। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसी के बाद देखिए अगला आठवां क्वेश्चन है, fish feeding on single type of feed are known as. तो जो मत्स्य भोजन की एक ही तरह के भोजन पर निर्भरता क्या कहलाती है? तो वो क्या कहलाती है आपकी मोनोफेजिक, है ना। तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा मोनोफेजिक। ओके, तो ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट लगता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, है ना, तो उसका आंसर हम आपको दे देंगे। वैसे एक्यूरेट आंसर है, बट आप लोग फिर भी अगर किसी को डाउट आता है किसी भी क्वेश्चन में तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, और इसका जो आंसर किया हम आपको टेलीग्राम पे भी प्रोवाइड करा देंगे। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्थ का, लोकोमोटरी ऑर्गन इन ट्रिप, ट्रिप्नोसोमा इज. तो ट्रिप्नोसोमा में जो चालक अंग होते हैं वो क्या होते हैं? तो इसमें थोड़ा डाउट है, बट लेकिन इसमें जो राइट आंसर होगा वो आपका फ्लैजिला होगा। में जो चालक अंग है वो कौन सा है? आपका फ्लैजिला है। देखिए नेक्स्ट टेंथ क्वेश्चन है आपके पास, सिल्क इज प्रोड्यूस्ड बाय. तो रेशम का उत्पादन होता है, तो रेशम का उत्पादन किस तरीके से होता है? तो वो होता है आपका एडल्ट जो मॉथ होती हैं और जो लार्वा होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा, option number B and C, ठीक है ना। तो देखिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, जो फाइलेरियासिस इज टर्मिटेड बाय, जो फाइलेरियासिस है किससे फैलता है? तो वो फैलता है आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा वॉर्म से, यानी कि कीड़ों से आपका ये फाइलेरियासिस फैलता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एनाफिलिस मॉस्किटो स्प्रिड, तो जो एनाफिलिस मच्छर है वो क्या फैलाता है? तो एनाफिलिस मच्छर जो होता है वो आपका क्या फैलाता है? मलेरिया रोग फैलाता है, मलेरिया, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। ऐसे ही चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, host plant for lac insect include. तो जो परपोषी पादप होता है किसी भी लाख जो कीट होता है उसके लिए वो कौन सा होता है, है ना, वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बेर, है ना। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए फोर्टीनवा क्वेश्चन देखिए, parasite of sleeping of sleeping sickness inhabits is. तो जो स्लीपिंग सिकनेस का जो परजीवी होता है वो कहाँ निवास करता है कि जब वो किसी भी होस्ट बॉडी में क्या करता है, प्रवेश करता है, है ना। तो देखिए वो किसको इन्फेक्ट करता है, वो होता है आपका सेरिब्रोस्पाइनल जो फ्लूइड होता है वो उसमें क्या करता है, इन्फेक्ट करता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, है ना। तो देखिए जो फिफ्टीनवा क्वेश्चन है आपके पास, lac contain how much percentage resin. तो जो लाख में जो रेजिन की जो मात्रा होती है वो कितने प्रतिशत की होती है, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना, सेवेंटी से नाइन्टी परसेंट। ओके, और देखिए लास्ट जो क्वेश्चन है आपका, जो आपका जो आज का जो क्वेश्चन पेपर था उसका जो लास्ट क्वेश्चन है आपके पास सिक्सटीनवा, फिर से ये रिपीट क्वेश्चन हो गया आपका, है ना। तो फिलेरियासिस is terminated by, जो फाइलेरियासिस जो बीमारी होती है वो किससे फैलती है, अभी हमने बताया था, ये हो जाता है आपका किससे, वोम से, ठीक है ना। तो ये थे आज के जो क्वेश्चन पेपर था आपका उसके answer key. I hope आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो रही होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ, और अपना स्कोर भी हमें बताएं कि आपका कितना स्कोर रहा है आज के इस क्वेश्चन पेपर में। ठीक है स्टूडेंट, टेक केयर, बाय।